चाइना ने एक नया सबमरीन बनाया और नया सबमरीन बनाकर चाइना ने इसे ताइवान के पास डिप्लॉय कर दिया। वैसे कहा जा रहा है करीब चार सबमरीन्स को डिप्लॉय किया गया और ये चारों सबमरीन को ताइवान के पास ही डिप्लॉय किया गया। लगातार चाइना अपनी शक्तियों को बढ़ा रहा है। अब सबमरीन की चाइना की इन शक्तियों को काउंटर करने के लिए भारत ब्रह्मास्त्र लेकर आया है। जानेंगे भारत अपने खास प्लान को कैसे एक्टिव कर रहा है। तो वहीं दूसरी तरफ nepal में आखिरकार गिर गई है सरकार और nepal में उथल-पुथल की स्थिति बन चुकी है। जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है। हमेशा की तरह cis news network के इस एपिसोड में जानने को मिलेगा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। स्क्रीन पे एक आर्टिकल देख रहे हैं, nepal गवर्नमेंट एक बार फिर से क्राइसिस में आ गई है। कल हमने आपको बताया था कि ऐसा हो सकता है, लेकिन आज आखिरकार ऐसा हो गया। और ये सब कुछ कैसे हुआ? ये सब कुछ हुआ है ओली और देउबा इन दोनों के मिलने से। और ये घटना रातों रात हुई है, जिसमें अचानक से ये डिसीजन होता है। हालांकि इनको उत्तर कहा जाता है तो इनको दक्षिण, इनको पूरब कहा जाता है तो इनको पश्चिम, मतलब कि ये एक दूसरे से कभी भी ना मिलने वाले छोर थे, लेकिन यहाँ पर गठबंधन बन गया है। अब ये जो गठबंधन बना गया है, इन गठबंधन का कुछ शर्त भी है, जैसे कि आधे समय मैं रहूंगा, आधे समय तू रहना। अब इस आधे समय में लोचा क्या है? लोचा ये है कि पहले रह रहे हैं ओली, और ओली को चाइना का समर्थक माना जाता है, देउबा को भारत का समर्थक माना जाता है। अब आप सोच सकते हैं कि अपनी पारी पूरा करने के बाद ओली अपना रंग दिखला सकते हैं देउबा को। हालांकि ओली को लेकर एक चीज कहा जाता है कि ये एक नंबर के पलटू मार है, कब कहाँ चले जाएं कहना मुश्किल है। लेकिन यहाँ पर कहानी nepal की इतनी भी आसान नहीं है। स्क्रीन पे एक आर्टिकल देखिए, इस आर्टिकल में क्या कह रहे हैं पुष्प कमल दहल प्रचंड, यानी कि जो वर्तमान में यहाँ पर पीएम है, इनका कहना है कि मैं नहीं छोड़ूंगा अपना पद और मैं कॉन्फिडेंस वोट को फेस करूंगा। आपको बता दूं यहाँ पर चार बार पहले ही प्रचंड अपना बहुमत साबित कर चुके हैं। पांचवी बार ये कह रहे हैं कि संसद में मैं बहुमत साबित करूंगा तभी मैं हटूंगा, अगर संसद मुझे हटाना चाहेगी तो। अब यहाँ पर एक पॉइंट आ जाता है, टर्निंग पॉइंट टाइप का आ जाता है, क्योंकि पिछली बार इसी चक्कर में एक बड़ा खेल हुआ था, लेकिन लगातार चार बार से विश्वास मत जीत रहे प्रचंड के लिए एक मुश्किल है। और मुश्किल क्या है? मुश्किल ये है कि हर बार इनका जो परसेंटेज है बहुमत हासिल करने का, ये गिरता गया है। अब पांचवी बार ये क्या पा पाएंगे बहुमत, लग नहीं रहा है। ज्यादातर चांसेस हैं कि इनको बहुमत मिलने से रहा। पर ये जो सीन इस वक्त nepal में शुरू हुआ है, यहाँ पर बात भी शुरू हो चुकी है। nepal कांग्रेस और ओली जो हैं ये डिस्कस भी कर चुके हैं कि किस तरीके से हम फॉर्मेशन करेंगे, भविष्य में हम कैसे चलेंगे और किस तरीके से हमारे विभागों का बंटवारा होगा। कहा जा रहा है कि गृह मंत्रालय देउबा के पास रहेगा और भी दस मंत्रालय हैं जो देउबा के पास रहेंगे, बाकी मंत्रालय में से कुछ जो हैं ओली के पास रहेंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि सबसे पहले ये सत्ता पर बैठेंगे और ये जो सत्ता पर बैठने की बात कर रहे हैं ना, ये सबसे ज्यादा डेंजरस काम है, क्योंकि इनको माना जाता है फुल सपोर्टर चाइना का। और दूसरी बात कहें, nepal की इकोनॉमी की बात करें तो nepal की इकोनॉमी में थोड़ा सुधार होता हुआ दिख रहा था 2024 में। 2024-2023 की तुलना में बेहतर तरीके से आ रहा था सामने, पर 2023 में भी कुछ इसी तरह की उथल-पुथल मची सत्ता को लेकर और फिर जाकर 2024 की शुरुआत हुई। एक बार फिर से उथल-पुथल मच रही है और ये जो पूरा फोरकास्ट किया गया है, इस फोरकास्ट पर भी असर पड़ सकता है। बार-बार अगर किसी देश की सत्ता बदलती है तो उसका सीधा प्रभाव पड़ता है उसके आर्थिक विकास पर, और जब आर्थिक विकास खत्म हो जाता है तो हर तरह की समस्या किसी भी देश में खड़ी हो जाती है। अब मानकर चलिए कि आने वाला समय nepal के अंदर हलचल भरा ही रहने वाला है, इसमें बहुत ज्यादा सुधार नहीं आने वाला है। खैर, जहां nepal में बहुत सारे घटनाक्रम हो रहे हैं तो वहीं भारत भी अपनी नौसेना की शक्तियों को बढ़ा रहा है। स्क्रीन पर एक तस्वीर देख रहे हैं, ये है भारत का युद्धपोत आईएनएस तलवार। ये योग दिवस के समय ये जो तस्वीर है बहुत ज्यादा चर्चा में आई थी। क्यों चर्चा में आई थी? क्योंकि इसमें ब्रह्मोस को दिखाया गया था कि इस युद्धपोत के साथ ब्रह्मोस भी तैनात था। इस मैप को देखकर आपको बहुत सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। ये जो भारत का बॉर्डर लगता है चाइना के साथ, इस बॉर्डर को अगर हकीकत में देखेंगे ना, तो अगर भारत अपने बॉर्डर पे खड़ा होकर चाइना पर हमला करता है तो चाइना को कोई खासा नुकसान नहीं होगा। क्यों नुकसान नहीं होगा? क्योंकि जिस एरिया में भारत हमला कर पाएगा वो ज्यादातर एरिया या तो खाली है या जनसंख्या यहाँ पे बहुत कम है, या फिर उद्योगों की बात करें तो वो भी यहाँ पे बहुत कम है। मतलब चाइना को बहुत कम नुकसान होगा। लेकिन अगर चाइना इसी बॉर्डर का इस्तेमाल करके भारत के ऊपर हमला करता है तो भारत को यहाँ पे ज्यादा नुकसान होगा। अब चाइना को अगर बस में लाना है तो भारत को क्या करना पड़ेगा? चाइना को अगर बस में लाना है तो भारत को पहुंचना होगा। कहाँ पहुंचना होगा? चाइना के पास पहुंचना होगा और इस पास से फिर चाइना के ऊपर हमला करना पड़ेगा। कारण क्यों? कारण ये जो एरिया देख रहे हैं चाइना का निचला एरिया, यही एरिया है जहां इनके उद्योग हैं, जहां इनके लोग हैं और जहां इनकी सैन्य शक्ति, सैन्य प्रतिष्ठान, जितने खास चीजें हैं वो सारी चीजें हैं। अगर क्या हो कि काफी दूर से ही चाइना के अंदर ब्रह्मोस मिसाइलें गिरनी शुरू हो जाएं, और इसके लिए क्या चाहिए होगा? इसके लिए चाहिए होगा या तो युद्धपोत, युद्धपोत तो सामने से दिखेगा, विमान, फाइटर जेट भी दिखेंगे। क्या नहीं दिख सकता है वो है सबमरीन। अगर सबमरीन पहुंचता है तो सबमरीन चुपके चुपके एक बड़ा हमला कर सकता है, अचानक का हमला कर सकता है और अचानक के हमले से चाइना को प्रभावित कर सकता है। अब इसकी तैयारी क्या भारत कर रहा है? क्या ये संभव है? स्क्रीन पे एक आर्टिकल देखिए, नवंबर 18 2023 एएनआई का ये ट्वीट है, जिस ट्वीट में एएनआई ने कहा था कि हमने ब्रह्मोस के उस वर्जन का परीक्षण किया है जो सबमरीन से लॉन्च हो सकती है और के फिफ्टीन के लिए इस्तेमाल किए गए सारे तरीकों को इस्तेमाल करके ब्रह्मोस का भी परीक्षण किया गया और वर्टिकल तौर पर ये पूरी तरीके से सफल रहा। आखिरकार ऐसा क्यों चाहिए हमें? क्योंकि अब हमें अपने सबमरीन में भी ब्रह्मोस को लैस करना है और भारत ने Project-75I के लिए अब ये एक नया फीचर जोड़ दिया है कि ये जो Project-75I के तहत बने हुए सबमरीन्स होंगे वो हमारे ब्रह्मोस को दाग सकें, ये क्षमता होनी चाहिए। वैसे जर्मनी को देखा जा रहा है, एक बार फिर से जर्मनी वापस आ रहा है और जर्मनी चाह रहा है कि इस प्रोजेक्ट को वो पूरा करे, पर भारत सरकार किसे देती है ये आने वाले समय में पता चलेगा। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।